अब नहीं मिलेगी कोविशील्ड, astrazeneca ने लिया बड़ा फैसला। दुनिया भर से कंपनी वापस मंगाएगी वैक्सीन। वैक्सीन के साइड इफेक्ट के बाद लिया फैसला। पिछले दिनों कोरोना वायरस की कोरोना वैक्सीन के साइड इफेक्ट को लेकर आई खबरों ने देश दुनिया के सभी लोगों को चौंका दिया, जिसने astrazeneca की कोरोना वैक्सीन ली थी। और अब astrazeneca ने बड़ा फैसला लेते हुए दुनिया भर से कोविड उन्नीस वैक्सीन की सभी डोज को वापस मंगा लिया है। सवाल ये है कि क्या कोविशील्ड वैक्सीन भारत से भी वापस मंगाई जाएगी? तो इसका जवाब है हाँ, भारत में बनने वाली कोविशील्ड वैक्सीन को भी वापस मंगाया जाएगा। आपको बता दें कि कंपनी ने इतना बड़ा फैसला यूं ही नहीं लिया है। आरोप है कि कोरोना से बचाने वाली कोरोना वैक्सीन कोविशील्ड ने कई लोगों की जान ली है। कंपनी ने ये फैसला तब लिया है जब बीते फरवरी में उसने ब्रिटेन की कोर्ट में वैक्सीन के चलते गंभीर बीमारी होने की बात को माना है। हालांकि कंपनी की ओर से बाजार से वैक्सीन वापस मंगाने के पीछे कोई और कारण बताया जा रहा है। कंपनी ने मंगलवार को कहा कि वैश्विक स्तर पर अपनी सभी वैक्सीन वापस मंगा रही है। कंपनी के खिलाफ ब्रिटेन की कोर्ट में केस दायर किया गया है, जिसमें कहा गया है कि इसकी कोरोना वैक्सीन खून में थक्का जमने और खून में कम प्लेटलेट की वजह बनती है। कोरोना वैक्सीन के साइड इफेक्ट की बात सामने आने के बाद देश की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट में भी कुछ भारतीय परिवारों ने कंपनी के खिलाफ मुकदमे किए हैं। आपको बता दें कि स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के मुताबिक भारत में अब तक दो सौ बीस करोड़ से ज्यादा वैक्सीन की खुराक दी जा चुकी है। आपको बता दें कि astrazeneca वैश्विक फार्मा कंपनी है। इसने भारत में कोविशील्ड के नाम से कोरोना वैक्सीन लगाई थी। अब कंपनी ने खुद से बनाई कोविड उन्नीस वैक्सीन को वैश्विक स्तर पर वापस ले लिया है। इससे पहले कंपनी ने अदालती दस्तावेजों में स्वीकार किया था कि उसके द्वारा बनाई कोरोना वैक्सीन लगने से खून के थक्के जमना जैसे गंभीर साइड इफेक्ट हो सकते हैं। हालांकि फार्मा दिग्गज ने कहा कि वैक्सीन को व्यावसायिक कारणों से बाजारों से हटाया जा रहा है। टेलीग्राफ ने मंगलवार को कंपनी के हवाले से कहा कि अब वैक्सीन का निर्माण या आपूर्ति नहीं की जा रही है। कंपनी की तरफ से तर्क दिया गया कि हमने ये फैसला ऐसे वक्त में लिया है जब वैक्सीन लगाने से साइड इफेक्ट सामने आए हैं। ये पूरी तरह से संयोग है। वैक्सीन को बाजार से हटाने का कारण कुछ और है। हालांकि कंपनी ने इस पर ज्यादा कुछ कहने से इनकार कर दिया। जानकारी के मुताबिक वैक्सीन को बाजार से वापसी के लिए आवेदन बीते पाँच मार्च को किया गया था, जो सात मई को प्रभावी हुआ। astrazeneca ने साल 2020 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर कोरोना वैक्सीन बनाई थी। इसके फॉर्मूले के इस्तेमाल करते हुए सीरम इंस्टीट्यूट ने भारत में कोविशील्ड नाम से वैक्सीन बनाई है। बता दें कि astrazeneca की बनाई गई कोरोना वैक्सीन से टीटीएस यानी थ्रोम्बोसिस थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम की वजह सामने आए थे। astrazeneca की बनाई गई वैक्सजेवेरिया नाम की वैक्सीन यूके समेत कई देशों में सप्लाई की गई थी और इस वैक्सीन के भी साइड इफेक्ट की जांच के दायरे में है। इससे बीमार व्यक्ति को खून में थक्के जमना और कम प्लेटलेट्स की शिकायत हुई है। फरवरी में कोर्ट की कार्रवाई के दौरान कंपनी ने भी स्वीकार किया था कि वैक्सीन लगाने के बाद इसकी संभावना है कि टीटीएस हो। टीटीएस की वजह से यूके में कम से कम इक्यासी लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि सैकड़ों लोगों पर गंभीर साइड इफेक्ट हुए हैं। कंपनी मरने वालों के 50 से ज्यादा रिश्तेदारों की ओर से दायर मुकदमे का सामना कर रही है, जिसमें कंपनी से एक हजार करोड़ रुपए हर्जाने की मांग की गई है। फिलहाल इस खबर में इतना ही।